hello friends, मैं Mansi Maurya and now you are watching M.M Education YouTube channel. तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, हम class 12 biology का चैप्टर नंबर सेकंड पढ़ने जा रहे हैं। एंड चैप्टर नंबर सेकंड से कुछ मोस्ट आईएमपी क्वेश्चंस देखेंगे, कुछ मोस्ट आईएमपी MCQs देखेंगे, जो कि आपके एग्जाम term 1 में आपकी काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, आपके, आपके जो बोर्ड एग्जाम होने वाला है term 1 का, इसके पॉइंट ऑफ व्यू से कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि आपके एग्जाम में आपकी काफ़ी ज़्यादा मदद करेंगे। एंड जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, पार्ट नंबर 6 है। तो पार्ट नंबर 6 है, इट मीन्स यार पीछे के साथ मतलब पार्ट नंबर 5 तक हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। एंड हर पार्ट में एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, हर पार्ट में एक टॉपिक से मतलब जैसे कि लास्ट वीडियो में हमने देखा था, पार्ट नंबर 5 में हमने देखा था स्ट्रक्चर ऑफ पॉलन ग्रेन। तो स्ट्रक्चर ऑफ पॉलन ग्रेन से जितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन रहे थे यार, सारे क्वेश्चन हमने देख लिए हैं। एंड पार्ट नंबर 6 में हम देखते हैं प्रॉपर्टीज़ ऑफ पॉलन ग्रेन। तो यहाँ पे हम देखेंगे प्रॉपर्टीज़ ऑफ पॉलन ग्रेन से कितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं जो कि आपके एग्जाम term 1 में आप काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगे। ओके, तो यहाँ पे सारे क्वेश्चन आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से हैं। ओके, तो अगर आपने पीछे के वीडियोस नहीं देख रखे हैं, पिछले वीडियोस मतलब 1 2 4 5 सारे वीडियोस नहीं देख रखे हैं, तो यार प्लीज़ एंड प्लीज़ जाके देखिए। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक गिवन है, ऊपर आई बटन में भी आपको लिंक देखने के लिए मिल रही होगी। एंड प्लेलिस्ट में, सॉरी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट पूरी दी गई है, प्लेलिस्ट में पूरे सारे आगे पीछे के सारे वीडियोस आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। ओके, तो वहाँ पे आप जाके देख सकते हैं। और अगर अभी तक आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe कर लीजिए, बेल आइकन पर प्रेस कर लीजिए, जिससे आपको वीडियोस के नोटिफिकेशंस मिलते रहें और आप हमारे साथ बने रहें। ओके, सारे पार्ट आपको मिलते रहें, आप अपडेट रहें। ओके, कोई भी वीडियो मिस ना होने पाए, because of आपका एग्ज़ाम एकदम से नज़दीक है, आपको पता है। तो देखते हैं प्रॉपर्टीज़ ऑफ पॉलन ग्रेन, इसमें कितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं भाई आपके एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। ओके, तो यहाँ पे हम क्वेश्चन बात करेंगे 41 टू 50। ओके, पीछे के सारे क्वेश्चन हो चुके हैं पीछे के पार्ट में। ओके, तो यहाँ पे जैसा कि आप देख पा रहे हो क्वेश्चन है what do the blue arrow indicate. तो यहाँ पे जो ब्लू एरो है ये भाई क्या इंडिकेट कर रहा है। ओके, यहाँ पे आप देख पा रहे हो कुछ रेड रेड कलर से है और ये जो ब्लू एरो है, ये मैं आपको बताऊं कि ये जो आप पूरा डायग्राम देख पा रहे हो ये पूरा डायग्राम है पॉलन ग्रेन्स का। एकदम सिंपल सिंपल सी बातें हैं। ओके, ये पूरा डायग्राम है पॉलन ग्रेन्स का और यहाँ पे ये जो आप देख पा रहे हो ये क्या है, ये है जर्मपोर। तो यहाँ पे ऐसे आपका ऑप्शन सही होता है डी, जर्मपोर जो है पॉलन ग्रेन के आउटर वॉल पे प्रेजेंट होते हैं। ओके, तो यहाँ पे ऑप्शन सही है आपका डी। आगे चलते हैं, पॉलन वाइबिलिटीज। ओके, तो यहाँ पे जो पॉलन वायबिलिटी, सबसे पहले तो ये पॉलन की वायबिलिटी क्या होती है, ओके, तो यहाँ पे क्या होता है, मतलब कि ये एक ऐसा पीरियड होता है जितने टाइम में पॉलन ग्रेन जर्मिनेट कर सके। ओके, मतलब ये जो पॉलन वायबिलिटी का जो पूरा टाइम होता है ये एक टाइम पीरियड होता है जितने टाइम में पॉलन ग्रेन जर्मिनेट कर सकता है, अदरवाइज वो अपनी वायबिलिटी खो देता है। इट मीन्स आप कह लीजिए डेट एक्सपायर हो चुका है। ओके, वो जर्मिनेट नहीं कर सकता है। तो यहाँ पे ऑप्शन आप देख पा रहे हो एबिलिटी टू जर्मिनेट। देखो एक बात बताऊं मैं आपको, भले ही आपका ये जो ऑप्शन ए है फिलहाल तो सही है ही, अगर आपको सही लग रहा है कि हाँ भाई कुछ और नहीं हो सकता, यही एकदम एग्जैक्ट आंसर है ए ही, फिर भी आप सारे ऑप्शन पढ़ा करिए, सारे ऑप्शन देखा करिए। Okay, time taken to mature तो ये तो होगा नहीं, डेहिसेंस ये भी नहीं होगा, और सेंसिटिवनेस ये भी नहीं होगा। तो एबिलिटी टू जर्मिनेट, उसके बाद ये चीज़ें आप डिफाइन करिएगा कि हाँ ये ऑप्शन ए ही सही होगा। Okay, ability to germinate. Okay, देखो ये जैसा कि मैंने आपसे बात की कि ये जो वायबिलिटी वाला पीरियड होता है ये ये कुछ भी हो सकता है भाई, ये कुछ भी हो सकता है, ये it's may be thirty minute, it's may be few hour, few days, few months, कुछ भी हो सकता है। ओके, आगे चलते हैं। Pollen grains can be stored in, pollen grain कहाँ कैसे किस में स्टोर किए जा सकते हैं? लिक्विड ऑक्सीजन में, क्या लिक्विड हाइड्रोजन में, क्या लिक्विड ओजोन में, क्या लिक्विड नाइट्रोजन में, किसमें ये पॉलन ग्रेन स्टोर किए जा सकते हैं? देखो मैं आपको बताऊं कि एकदम लो टेम्परेचर पे, एकदम लो टेम्परेचर पे पॉलन ग्रेन स्टोर किए जा सकते हैं। देखो जैसे आपका कुछ ब्लड बैंक होता है ना, जैसे आपका ब्लड बैंक होता है, कुछ ऐसे ही आपका पॉलन बैंक होता है जहाँ पे पॉलन प्रिजर्व करके अच्छे तरीके से रखे जा सकते हैं। माइनस वन नाइन्टी सिक्स डिग्री सेल्सियस पे पॉलन स्टोर किए जा सकते हैं। तो यहाँ पे इस बात से आपको कुछ अंदाज़ा लग रहा है कि यहाँ पे क्या आंसर हो सकता है, कौन सा ऑप्शन सही हो सकता है, क्या liquid ozone, liquid hydrogen, liquid ozone, liquid nitrogen. तो हाँ जी बिल्कुल ऑप्शन डी सही है, लिक्विड नाइट्रोजन। आगे चलते हैं, यहाँ पे क्या है भाई, dash species produce large number of pollen. तो यहाँ पे ऐसी भाई कौन सी स्पीसीज है जो कि ज़्यादा नंबर में पॉलन प्रोड्यूस करती हो? ऑप्शन क्या सही हो सकता है? ऑप्शन नंबर सी सही है आपका। ओके, एनीमोफिलियस। ओके, आगे चलते हैं। One one of the major contributor to pollen allergies, pollen allergy में सबसे ज़्यादा भाई कौन कंट्रीब्यूट करता है यहाँ पे? Lawn grass, carrot grass, wheat grass, paddy. तो यहाँ पे जो पॉलन एलर्जीज होती हैं लोगों को, इसमें सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूशन कौन करता है, सबसे ज़्यादा कौन कंट्रीब्यूट कर रहा होता है? देखो देखो मैं आपको बताऊं, जो पॉलन, जो पॉलन ज़्यादा नंबर में प्रोड्यूस करता है, जो प्लांट, जो प्लांट ज़्यादा नंबर में पॉलन प्रोड्यूस करता है, पॉलन ग्रेन, यूजुअली वही प्लांट एलर्जीज कॉज करते हैं। ओके, मतलब उन्हीं के पॉलन से एलर्जीज होती हैं क्योंकि उसमें ज़्यादा पॉलन होते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको बताऊँ एग्जाम्पल कुछ हैं, और जैसे कि कैरेट हो गया, ग्रास हो गया, पार्थीनियम हो गया, मतलब ये सब मेजर कंट्रीब्यूटर हैं पॉलन एलर्जीज के। तो यहाँ पे देखो लॉन ग्रास है, यहाँ पे वीट ग्रास, पैडी, आपका ऑप्शन सही हो रहा है यहाँ पे कैरेट ग्रास। ओके, एकदम एनसीईआरटी की भाई लाइन है। Okay, pollen are use in cosmetics, तो हाँ जी बिल्कुल ये बातें हैं। क्या पॉलन कॉस्मेटिक्स में यूज होते हैं? एलर्जीज कॉज करने के साथ साथ क्या ये कॉस्मेटिक्स में भी यूज हो सकते हैं? हाँ जी बिल्कुल, ये बातें एकदम सत्य हैं कि पॉलन कॉस्मेटिक्स में यूज होते हैं। तो यहाँ पे आपका आंसर सही हो जाएगा बी, ये बातें सत्य हैं। देखो कॉस्मेटिक में यूज होने के साथ साथ ना ये मतलब नेचर क्योर में, नेचुरल क्योर में ये चीज़ें यूज़ होती हैं and as a food supplement भी पॉलन यूज़ किए जाते हैं। ओके, तो यहाँ पे आपका ऑप्शन सही हो जाएगा बी। आगे चलते हैं, pollen grains is also known as, pollen grain को हम और किस नाम से जानते हैं? तो देखो ये सारी बातें एकदम सिंपल है, इसमें कोई बहुत ज़्यादा बताने वाली बातें नहीं हैं। ओके, माइक्रोस्पोर ऑब्वियसली, हाँ जी बिल्कुल आपका ऑप्शन सही है, ए सही होगा। ये एकदम सिंपल सी बातें हैं और अगर आपको याद हो तो पीछे वाले वीडियो में ये सारी बातें हो भी चुकी हैं। ओके, ऑप्शन ए सही है। आगे चलते हैं, why are pollen spiny, pollen spiny क्यों होते हैं जरा बताइए आप। देखो pollens are spiny because they make it easy for pollens to attach themselves to the insect that come to suck in suck the nectar. वो इसके नेक्टर को सक करने के लिए आए और ऐसे पूरा क्रॉस पॉलिनेशन हो जाता है। ओके, तो ये बातें हैं। देखो मैंने आपसे बात की कि पॉलन स्पाइनी क्यों होते हैं, क्योंकि ये मतलब इंसेक्ट को अपनी बॉडी में अटैच कर सकें और ये आएंगे वहाँ से कौन, इंसेक्ट, इंसेक्ट आएगा और इससे प्लांट की बॉडी से नेक्टर लेके जाएगा। ओके, तो ऐसे करके पूरा क्रॉस पॉलिनेशन होता है, वो तो आपको पता ही है, स्टिग्मा तक जाएगा। आगे चलते हैं, ऑप्शन c सही है। ओके, और यहाँ पे आपका क्वेश्चन नंबर 49 है, chenopodium is the source of pollen pollen allergies. Okay, तो क्या ये बातें सही हैं? हाँ जी बिल्कुल सही हैं, पॉलन एलर्जीज कीनोपोडियम से होती है, ऑप्शन ए सही है। आगे चलते हैं और यहाँ पे आपका 50 नंबर जो क्वेश्चन है, which nutrients do the pollen grain contains the most. तो यहाँ पे ऐसा कौन सा न्यूट्रिशन है जो कि पॉलन्स में सबसे ज़्यादा अमाउंट में पाया जाता है? क्या विटामिन्स, प्रोटीन, फैट्स, कार्बोहाइड्रेट्स? तो यहाँ पे कौन सा ऑप्शन सही होगा आप जरा बताइए। देखो pollen grains are considered nutrients since they have यहाँ पे आपको देख, देखने के लिए मिल ही रहा है कि पॉलन ग्रेन्स मतलब एज अ न्यूट्रिएंट्स कंसीडर किया जाता है। तो मैं आपको बताऊँ कि यहाँ पे प्रोटीन होती है seven to twenty six percent and carbohydrate की बात की जाए तो कार्बोहाइड्रेट आपको twenty four to forty eight percent देखने के लिए मिल सकता है। ओके, एंड अगर फैट की बात की जाए, फैट की बात की जाए तो zero point nine to fourteen percent आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल सकती है। ओके, तो यहाँ पे आप मतलब अंदाज़ा लगा ही सकते हैं कि हाँ भाई क्या सबसे ज़्यादा है। ओके, सबसे ज़्यादा अमाउंट में क्या है, तो कार्बोहाइड्रेट। ओके, ऑप्शन डी सही है जैसा कि आप सोच रहे हो। ओके, देखो कार्बोहाइड्रेट ज़्यादा होने की वजह से they are used in multiple tablets and syrups to enhance the health in athletes. Okay, और साथ ही साथ में जो, अ, रेस हॉर्सेज होते हैं उन्हें भी ये पॉलन टैबलेट, सिरप्स ये सब खिलाए पिलाए जाते हैं एनर्जी को इन्हेंस करने के लिए। ओके, हालांकि ये सारी चीज़ें बैन है। ओके, क्योंकि आपको पता है कि वैसे ये सारी बातें हम चैप्टर में कर चुके हैं, फुल चैप्टर एक्सप्लेन है, आप जाके देख सकते हो, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक गिवन है यार, मैंने पहले भी बोल रखी हैं बातें। ओके, तो हाँ मैं ये बातें बोल रही थी कि अब देखो कार्बोहाइड्रेट्स इतने ज़्यादा अमाउंट में यहाँ पे देखने के लिए मिल सकता है, मिल रहा है। तो जैसे कि ये जो एथलीट वगैरह होते हैं एनर्जी को इन्हेंस करने के लिए ये टैबलेट सिरप लेते हैं, एंड जो रेस, रेस वाले जो हॉर्सेस होते हैं उन्हें भी ये टैबलेट्स दिए जाते हैं जिससे वो अच्छा परफॉर्म कर सकें गेम में। ओके, और मेडल लेके आए, फर्स्ट रैंक आए, तो ये सारी बातें। ओके, वैसे कि वैसे तो मैंने आपको बताया भाई कि ये सारी चीटिंग है, बैन है इसलिए। ओके, ऐसा ये सब चीटिंग के तहत आता है। ओके, तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में बस इतना ही। ओके, एंड मिलते हैं पार्ट सेवन में। ओके, पार्ट सेवन में, तो पार्ट सेवन में हम बात कर रहे होंगे किस टॉपिक पे भाई, structure of pistil. Structure of pistil पे हम उसमें बात करेंगे पार्ट नंबर सेवन में। तो भाई आप चैनल को सब्सक्राइब सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन पर प्रेस कर लीजिए, जिससे जैसे ही वीडियो आए पार्ट सेवन वो भी आप देख सको। फिफ्टी वन टू सिक्सटी क्वेश्चन होंगे उसमें। ओके, सो फ्रेंड्स आज की वीडियो में बस इतना ही। होप है सारी बातें आपको समझ में आई होंगी। देखो यार आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से सारे क्वेश्चन हैं, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब सब्सक्राइब कर लीजिए जिससे सारे क्वेश्चन आपको मिलते रहें बाकायदा। ये chapter 2 आपका ख़त्म हो देन आगे चलते हैं और एग्ज़ाम आपके एकदम नज़दीक हैं। सो फ्रेंड्स बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। And if you want to more videos so friends like and subscribe M dot M education YouTube channel. And thank you, thank you for watching this video. Bye bye.